शक्स मौजूद है इस समय जो सुशान सिंग राजपूत के केस में एक बड़ा खुलासा करने जा रहे हैं यह वो शक्स है जो सुशान सिंग राजपूत की मौत के बाद जब उनकी बॉड़ी को ऊपर हॉस्पिटल आया गया तब से जब तक उनको शम्शान गाट ले जाया ग कि आखिर क्या कोच हिनों ने देखा और यह जो खुलासा करने जा रहे हैं उस बारे में इनको क्या कहना है अब बते कितने बजे की बात है क्या हुआ था जब सबसे पहले एंबुलेंस यहां पहुची उसके बाद कब तक आप शुशान की जब बॉड़ी थी उसके साथ थे सुशान की बॉड़ी शाम में जो पांच बजे से आई थी मैं जब कोफर ऑस्पिटल में पहुचा था बैंडरा सो वो एंबॉलस लेके आया था बड़ी ऑस्पिटल में रखे थे सिरियस रूम में इसको इसको सब चेक कर रहे थे उसके बाद सब कुछ हुआ में को अंदर जाने नहीं दे रहे थे जो उसको को समाडम की तरफ लेके आये जब मैं बॉडी देखा अंदर जाके अपने मामा लोग पाइचाना ले दे अंदर जाके मैंने देखा फिर जब सका साड़े गयरा वजे वो को समाडम हुआ रात में रात में जो साड़े गयरा वजे को समाड कि आपने जासा बताया ऩो बटाए थे बॉडिता थे रहे हैं अपने बॉडि देख़ा गया उपने परिय उठ कैसे कह सकते हैं के पार के हट्ड शर्म वाजर एगा धार भी इत्या च्टन डुटे ψ। आपको कैसे बता लगा कि पैर के अड़ी तूटी हुए है एक मोटा है और एक पतला है कि वह पले से नंगड़े थे पहले से क्यों नैवेस्ट थे नाई वो पहले से अच्छे थे उनकी पैर की हड़ी तूटी थी और दूसरी बाद यहां पे निशाने थे स्गियो के मिर्ची मैंने जब उसको टेप लिगाला था देख था जब उसको कुछ तेल में नहीं झाहे था नहीं ते निशान थे बड़े पर धर की हड़ी तूटी जि और भी कहीं कोई निशान थे निशान थे ज़ए और बोटी कैसे आप कह सकते हैं कि जयसा आपने पताया था क्या आत्मात् आदमी जबान भार आएगी, बातरूम लिकल जाएगी, पिसाब आएगी, ना कुछ गिल्ला ताना कुछ था, शुक्का ही ताना, आपको जानकरी जादा छिये, तो बेंडरा पुलीस ऑले लोको भी जाके आप पुछिये सर, बेंडरा पुलीस ऑले आप क्या कर रहे थे, पुलीस ऑले क्या डॉक्त रॉड एडरों से बात्शीत कर रहे थे, वो हमारे संवेदा बात कुछ नहीं करे जा रहे थे, फिस सुगा जो रिगोज च्छ परती आई ती, तो बेहा छुक्ति जो आई थी, उसकी गॉंड़ फॉरेंड वो आई ती, 25 मिलिटर वो अंदर दी, मैं उसके साथ था, जब वो माफिय भी मंगी थी, जा बोली थी, सौरी, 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 और रोरोगे सौरी बोली थी, बस, और कॉन था माझूद, उसके साथ एक लंबे बाल, गुंगरुब बाल वाल एक अदमी था, और एक कोई आदमी छोटे बाल तीशिट पहना था, वो ठाज टीशिट लिंग और जीन ते आप, ड्यान अपको, वो जाएख वाल शट पहना थी, पहना था, जीन था, जा ठीकना दीन थी, और फिर, उसके बाद कितनी देर तक अंदर रहे, क्या बात उड़ी थी, क्या बात उरी थी, वो आदमी में बहार अचले जाई आप हमोगार उबस पच्छीस मिलिट के भार आई बस अमोग भी महाँ खाड़े तो इसकी गाड़ी के बस मैं उसको देगा बस इसके बाब यापने बताया कि आप शम्शान घाड तक उस गाड़ी में शम्शान घाड तक था जब सब कुछ हो गया चार बजे चार शाड़े चार बजे शम्शान घाड लेगे गए ते शम्शान घाड में जब उसको जलाए पूरा तक लाश तक महता उसके जिजा जी उसके जितने दोस लोग जिसे बहुत जन हीरो लोग भी आयते उनका एंट्री नी थी तो बहुत पुलीस खड़ी थी बहुत बहुत पुलीस खड़ी थी बैंट्रा वाली जूप पुलीशेशन भी खड़ी थी ऐसा की नहीं जो पुलीशेशन को कुछ लेना देना है इन्यूस में बस बैंट्रा पुलीस को यही चाहता हूं कि आप कुछ सच का बहुत लिगा लिए और डॉक्टर लोग से कुछ बहुत लिग जब मैं बाड़ी होटाता हूं जब हमको मालिम पड़ जाता है कोई भी फासी लेगा तो जब जब फासी लिया है तो तुमको कैसा मालिम फासी लिया है तुमको कैसा मालिम फासी लिया है फासी लेगा तो बात्लू होई घिसा वही होई तो आपने एक यह बोला था कि जो बता रहे थे अभी मुझसे के बॉड़ी वाइट हो जाती है ऐसा कुछ बोल रहते अब वो क्या होता है फासी लेगा तो एलो बोड़ी नहीं होती तो आपका दावा यह है कि आप वहां मौजूद थे और डॉक्टर ने भी यह बात बोली कि यह मडर है आपने देखा कि छोचान के शरीप निशान के जी डॉक्टर लोग दम दूर दूर से बोड़े थे हम कान से सुन रहे थे हम आपको बोड़े डॉक्टरों का नाम नहीं दूर टॉक्तरों का एड्रेस नहीं माले हो बस बसद लोग को बात कर रहे थे हमसम तुन रहे थे हम कि सुन रहे थे हमको कह इतना ही है गिए आपके चीज से डर रहें यह चीज से टर रहो कि कभी बैंद्र वाली पुलिस आ जाएगी बैंद्र पोलिस आएगी बल्रवली हुआ है यह बहुंत है जो नहीं चाहते का लिया जाए और इन्होंने बादसीत में जो खुलासा करा वह यह कराए कि यह उसमें मौझूत है वहां पर यह बाड़ी उठाने का काम करते हैं यह उचान की बाड़ी उठाई तो नहीं कुछ चोट के निशान भी देखे और इनका क कि आपर में यह बात कर दे थे कि शुशान का मर्डर हुआ है हलाकि अभी जान चालू है चालू है और सीब्याई की टीम लगातार पूश्ताच कर रही है वागे देखना यह होगा कि क्या कुछ इसका नतिजा निकल कर आप